हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूं जिसकी मदद से आप अपने चेहरे को एकदम गोरा, दाग धब्बे रहित व रोम छिद्र को रिपेयर करने में उपयोग कर सकते हैं। यदि आप तरह-तरह के नुस्खे उपयोग करके थक गए हैं अपने चेहरे को गोरा बनाने में, तो यह नुस्खा आपको एक बार ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। इस नुस्खे में हम प्राकृतिक चीज़ों का उपयोग करेंगे जिसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। यदि आपके चेहरे पर पिंपल्स, डार्क सर्कल, साथ ही आपका चेहरा ब्लैक है तो आपके चेहरे को काले से गोरा बनाने में यह नुस्खा मददगार साबित होगा। दोस्तों, आप मार्केट से बहुत सारे क्रीम उपयोग करते हैं अपने चेहरे को गोरा बनाने में, पर उनका साइड इफ़ेक्ट आपके चेहरे पर हो जाता है, जिस कारण आपके चेहरे पर पिंपल्स हो जाते हैं। परंतु आज मैं आपको जो नुस्खा बताऊंगा उसमें हम प्राकृतिक चीज़ें इस्तेमाल करेंगे और इनका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। इससे आपका चेहरा दाग धब्बे रहित और आपका चेहरा दूध के समान चमकदार बन जाएगा। इसके लिए हम जो सबसे पहली चीज़ लेंगे वो हम लेंगे कोई भी क्रीम। आप जो भी क्रीम उपयोग करते हैं आप उस क्रीम को उपयोग कर सकते हैं। मैं जॉय का क्रीम उपयोग करता हूं, इसलिए मैं ये क्रीम लूँगा। यह क्रीम आपकी स्किन में मॉइस्चर पैदा करेगा, साथ ही आपकी स्किन को गोरा बनाने में मदद करेगा। साथ ही यदि आपके स्किन में किसी प्रकार की प्रॉब्लम है तो उसको भी दूर करने में ये मदद करेगा। दोस्तों, ये आपकी स्किन को काले से गोरा बनाने में मदद करेगा, साथ ही आपकी स्किन को पिंपल रहित बनाने में मदद करेगा। तो इसमें हम थोड़ी सी मात्रा में क्रीम ले लेंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं, तो इसमें हम क्रीम ले लेंगे। यदि आप फेयर एंड लवली क्रीम उपयोग करते हैं, कोई अदर क्रीम उपयोग करते हैं तो आप उस क्रीम को ले सकते हैं। मैं इसमें थोड़ी सी मात्रा में क्रीम ले लूँगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने थोड़ी सी मात्रा में क्रीम ले लिया है। अब इसमें जो अगली चीज़ हमको मिलानी है दोस्तों, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपकी स्किन को फेयर बनाने में मदद करेगी, ये है नींबू। दोस्तों, नींबू में विटामिन सी व साइट्रिक एसिड पाया जाता है जो आपकी स्किन को फेयर बनाने में मदद करता है, साथ ही आपकी स्किन को दाग धब्बे रहित बनाने में मदद करता है। यदि आपके चेहरे पर पिंपल्स हैं तो उनको ठीक करने में मदद करता है। यदि आपकी स्किन ब्लैक है तो स्किन को वाइट करने में मदद करता है। साथ ही आपकी स्किन पे जो डार्क सर्कल है उनको भी दूर करने में मदद करता है। इसके अलावा आपके चेहरे पर जो रोम छिद्र उनको भी बंद करने में मदद करता है। तो इसमें हम आधा नींबू उपयोग करेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं इसको चाकू की मदद से काट रहा हूं और इसमें हम आधा नींबू उपयोग करेंगे।
इस प्रकार इसमें हमको आधा नींबू मिला लेना है, या आप अपने अनुसार भी इसमें नींबू मिला सकते हैं, जितनी मात्रा में नींबू मिलाना हो। मैं इसमें आधा नींबू मिला रहा हूँ, आधा नींबू का रस इसमें मिला रहा हूँ। नींबू में कुछ ऐसे प्राकृतिक औषधियाँ पाई जाती हैं, साथ ही तत्व पाए जाते हैं जो आपकी स्किन को फेयर बनाने में मदद करते हैं। तो दोस्तों इसका एक हम पेस्ट बना लेंगे इस प्रकार से, कुछ इस प्रकार से इसका पेस्ट बना लेंगे और इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों वीडियो में कि इसको बहुत ही अच्छी तरीके से हमको मिलाना, जिससे ये जो क्रीम हमने उपयोग की है ये अच्छी तरीके से मिल जाए। इसको दो से पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से मिलाइए, जिससे ये पूरी क्रीम आपस में मिल जाए। तो दोस्तों ये पूरी क्रीम आपस में मिल गई है, आप देख सकते हैं वीडियो में। इसके अलावा इसमें हम एक चीज़ और ऐड करेंगे जो आपकी स्किन को फेयर बनाने में मदद करेगी, वो है दोस्तों चीनी। इसमें मैंने चीनी को बारीक पीस लिया और चीनी का एक पाउडर बना लिया है। चीनी का पाउडर आपकी स्किन को फेयर बनाने में मदद करेगा, साथ ही आपकी स्किन से पिंपल्स व दाग धब्बे को दूर करेगा और आपकी स्किन में जो मॉइस्चर है उसको एब्जॉर्ब करने में मदद करेगा और आपके रोम छिद्रों को मदद कर, बंद करने में मदद करेगा। इसमें हम लगभग एक चम्मच शुगर का पाउडर मिला देंगे और इसको अच्छी तरीके से आपस में मिला लेंगे ताकि चीनी का भूरा अच्छी तरीके से मिल जाए। आप देख सकते हैं दोस्तों वीडियो मैंने इसमें चीनी का भूरा यानी चीनी का पाउडर, इसमें आप कोई भी क्रीम उपयोग कर सकते हैं जो आप अपने चेहरे पर उपयोग करते हैं। इसके अलावा मैंने इसमें नींबू का रस ऐड किया है और अब एक पेस्ट बनके तैयार हो गया। कुछ इस प्रकार का ये पेस्ट आपको दिखाई देगा। तो इस प्रकार का पेस्ट बनके ये तैयार हो गया। अब आपका इसका इस्तेमाल कैसे करना है, सबसे पहले दोस्तों आप अपने चेहरे को ठंडे पानी से धो लीजिए और इसे अपने हाथों में इस प्रकार लीजिए और आपकी स्किन, जहां भी आपकी स्किन ब्लैक है या पिंपल्स हैं, वहां पर इस प्रकार इसको लगा लीजिए। आप देख सकते हैं दोस्तों वीडियो मैंने इसमें लगा लिया है। इस प्रकार आप इसको लगा लीजिए और इसे 15 से 20 मिनट तक सूख जाने दीजिए। जब ये मिक्सचर आपके चेहरे पर सूख जाए तो उसे ठंडे पानी से धो लीजिए। एक ही बार के उपयोग से आप देखेंगे कि आपका चेहरा ग्लो होने लगेगा, आपका चेहरा धीरे-धीरे गोरा होने लगेगा। साथ ही आपके स्किन पर जो भी पिंपल्स हैं, दाग धब्बे हैं, वो दूर होने लगेंगे। इसका सप्ताह में केवल तीन बार ही उपयोग करना है और आप तीन बार उपयोग करके देखेंगे कि आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा गोरी होने लगी है। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में।